नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India और आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे खबरों की। कानपुर मार्केट में आपको ऐसी कई दवाओं के विज्ञापन देखने को मिल जाएंगे जो एक गोली के सेवन से ही शरीर में तंदुरुस्ती, रोग प्रतिरोधक क्षमता डबल और सेक्स पावर बढ़ाने का दावा करती है, जो शरीर के लिए बेहद नुकसानदायक होती है। उसके सेवन से किडनी, लीवर और शरीर के अंग खराब हो सकते हैं। ऐसे आयुर्वेदिक दवाओं का सेवन सोच समझ कर करें। आयुर्वेद और यूनानी औषधि के क्षेत्रीय अधिकारी डॉक्टर ब्रजेश सिंह कटियार ने टीम के साथ कानपुर समेत उत्तर प्रदेश के कई जिलों में आयुर्वेदिक और यूनानी सेंटरों और मेडिकल सेंटरों में छापेमारी की। इन जगहों से टीम ने करीब दो दर्जन से ज्यादा आयुर्वेदिक दवाओं की जांच के लिए नमूने लिए। टीम ने दावा किया कि जांच के लिए नमूने लखनऊ स्थित राजकीय विश्लेषक औषधि परीक्षण प्रयोगशाला भेजे गए, जिनमें से टीम को गौतम बुद्ध नगर के देव फार्मेसी की पौरुष जीवन कैप्सूल, इंदौर की मेडविन फार्मेटिक की गुड हेल्थ कैप्सूल और जैन की कंपनी सीमको ऑर्गेनिक की गुड हेल्थ कैप्सूल अधोमानक पाई गई। कानपुर एल पी एस हृदय रोग संस्थान प्रदेश का सबसे बड़ा संस्थान है, जो अब राममय हो गया है। संस्थान में डॉक्टर ने जहां पहले राम किट का निर्माण किया, तो वहीं अब कार्डियोलॉजी संस्थान के हर पर्चे पर राम नाम लिखा जा रहा है, क्योंकि प्रभु श्री राम का नाम लेने से ही आधे दुख और दर्द कम हो जाते हैं। ये पहल प्रोफेसर नीरज कुमार ने की है। रावतपुर स्थित कार्डियोलॉजी संस्था में अभी तक पर्चे पर डॉक्टर्स द्वारा are x लिखा जाता था। इसका मतलब रेसिपी होता था, यानी हम जो दवा आपको दे रहे हैं वो आप खाएंगे। दूसरा are x का मतलब इजिप्ट के गॉड हेरस से है, जिसकी आंख की बनावट आर जैसी थी। संस्थान के प्रोफेसर नीरज कुमार ने बताया कि अभी तक are x लिखने का मतलब ये होता था कि जो दवाई हम आपको दे रहे हैं आप वो खाएं और ईश्वर आपको ठीक करेंगे। ये सिंबल पश्चिमी देशों के then है जो एक जमाने से चला रहा है, लेकिन अब संस्था में पर्चे पर are x की जगह राम लिखना शुरू हो गया है, क्योंकि प्रभु श्री राम का नाम लेकर लिखी गई दवाइयां और ज्यादा असर करेंगी। साथ ही लोगों को सनातन परंपरा का एहसास होगा, इसलिए पहल की गई है। उन्होंने बताया कि राम के नाम के साथ उनका धनुष बाण भी बना हुआ है। आपको बता दें कि प्रोफेसर नीरज कुमार ने प्रिस्क्रिप्शन मार्क की मोहर भी तैयार करवाई है, जिस पर राम लिखा हुआ है। डॉक्टर नीरज कुमार की इस पहल को लेकर कार्डियोलॉजी विभाग में चर्चा का विषय बना हुआ है। राम नाम का विस्तार करने का अनोखा तरीका डॉक्टर नीरज कुमार ने निकाला, जिससे कई डॉक्टर प्रेरणा लेकर इसकी शुरुआत करने जा रहे हैं।
Are x पहले सभी लोग लिखते हैं, सभी को मालूम है। Are x का मतलब होता है कि दवाई जो हम खा रहे हैं वो हमको खानी है और जो ईश्वर है वो हमारी दवा हील होने में, हमको स्वस्थ होने में हमारी मदद करेंगे। क्योंकि ये सबसे पहले इजिप्ट में इसका चलन स्टार्ट हुआ था, ये वहाँ के देवता को संबोधित किया गया था, तब से अब तक ऐसा के ऐसा ही ये चला आ रहा है। तो इसमें संबोधन जो है वो देवता का है। अब अभी तक ये था कि इसमें किसी ने इस बारे में सोचा ही नहीं। अब हमारा मतलब ये है कि क्यों ना हम अपने देवता को संबोधित करें जिनसे जिनकी हम सुबह शाम पूजा करते हैं।
झांसी की वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन पर उस समय अफरा तफरी मच गई जब इटावा से झांसी आई इटावा एक्सप्रेस ट्रेन को स्टेशन के डेड एंड यार्ड के यार्ड में ले जाया जा रहा था। डेड यार्ड से ट्रेन को लाइन में लाने के लिए ट्रेन को बैक कर रहे ड्राइवर और गार्ड को स्टेशन की डेड यार्ड लाइन के छह से सात नंबर प्लेटफॉर्म पर बना कैबिन नहीं दिखा। कैबिन न दिखने से ट्रेन के पीछे का गार्ड का डिब्बा प्लेटफॉर्म पर बने कैबिन से टकरा गया। कैबिन से ट्रेन का डिब्बा टकराने से कैबिन पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गया। यह हादसा उस समय हुआ जब झांसी स्टेशन कोहरे की चादर में समाया हुआ था। बताया जा रहा है कि घटना की वजह कोहरा ही था। प्लेटफॉर्म पर गाड़ी टकराने से स्टेशन पर अफरा तफरी मच गई। जिस समय गाड़ी कैबिन से टकराई उस समय कैबिन में कोई रेलवे का कर्मचारी नहीं था, इस वजह से जान माल का नुकसान नहीं हुआ। मौके पर पहुंचे अधिकारियों ने प्रथम दृष्टया गलती को मानते हुए ट्रेन संचालन से जुड़े ड्राइवर, गार्ड सहित दो सहायकों को सस्पेंड कर दिया। पूरी घटना की जांच के आदेश जारी कर दिए हैं। झांसी स्टेशन से संचालित होने वाली ट्रेन पूर्व की तरह ही जा रही है। इस हादसे से रेल यातायात पर किसी भी प्रकार का कोई प्रभाव नहीं पड़ा।
ये प्लेटफॉर्म के आउटर पर कोई भी ट्रेन नहीं आई है। जो ट्रेनों का हमारा मूवमेंट है वो यथावत है, सारी ट्रेनें अपने समय अनुसार ही चल रही हैं। हाँ, ये जो घटना हुई है तो वो एक जो ट्रेन थी उसको शंटिंग एरिया में ले जाया जा रहा था, मतलब जो जहाँ पर गाड़ियों को रोका जाता है।
कानपुर में वाणिज्य कर और नगर निगम प्रवर्तन दल के लोगों ने गुजरात से बनारस ले जा रही भारी मात्रा में प्रतिबंधित पन्नी पर छापा मारकर बरामद किया। वहीं पकड़ी गई प्रतिबंधित पन्नी को कानपुर पनकी स्थित कूड़ा डंपिंग स्टेशन में उसका निस्तारण किया जाएगा। वहीं कानपुर नगर निगम प्रवर्तन दल के अधिकारी के कर्नल आलोक नारायण ने बताया कि शताब्दी ट्रेवल का एक ट्रैक परचून का सामान लेकर गुजरात से कानपुर होते हुए बनारस जा रहा था, जिस पर वाणिज्य कर के अधिकारियों ने चोरी के शक में पकड़ा तो ट्रक में परचून के सामान के साथ एक सौ साठ बोरी में चार हज़ार आठ सौ किलो प्रतिबंधित पॉलिथीन बरामद कर नगर निगम के प्रवर्तन दल के हवाले सुपुर्द कर दिया गया। नगर निगम प्रतिबंधित पन्नी और अंदर में लेकर निस्तारण करेगी। साथ ही कर्नल आलोक नारायण ने बताया कि बरामद हुई प्रतिबंधित पन्नी गुजरात के अहमदाबाद की हुल से लोड होकर बनारस ले जाई जा रही थी। कानपुर के मोतीझील ग्राउंड में धीची सेवा संस्थान की तरफ से बाईस जनवरी को अयोध्या में होने वाले प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम से पहले पाँच सौ फीट के पत्र पर पांच लाख बार राम नाम का जप किया जा रहा है और राम नाम लिखा जा रहा है। श्री राम जन्मभूमि ट्रस्ट को ये पत्र इकतीस जनवरी को सौंपा जाएगा। कार्यक्रम के संयोजक युग धत्री सेवा संस्थान के अध्यक्ष मनोज सिंह ने बताया कि कैंपेन के पाँच सौ सालों के संघर्ष को देखते हुए इस कैंपेन को आज से शुरू किया गया है और सभी लोगों ने राम नाम लिखने का आह्वान किया गया और इस पाँच सौ फीट के पत्र पर पांच लाख बार राम नाम लिखकर ट्रस्ट के संयोजक चंपत राय जी को सौंपा जाएगा, जिसे राम मंदिर प्रांगण में ही रखा जाएगा।
हरदोई जिले में सौ शैया संयुक्त सरकारी चिकित्सालय में मरीज के तीमारदारों द्वारा डॉक्टर स्टाफ के साथ मारपीट के मामले को लेकर स्वास्थ्य कर्मचारी हड़ताल पर चले गए। अस्पताल के बाहर हड़ताल पर बैठकर प्रदर्शन कर रहे हैं, जिससे स्वास्थ्य सेवाएं भी ठीक हो गई। हालांकि सी एम ओ ने मौके पर पहुंचकर स्वास्थ्य कर्मियों से हड़ताल समाप्त करने की बात कही, लेकिन हड़ताल पर बैठे कर्मचारियों का कहना था कि जब तक आरोपियों की गिरफ्तारी नहीं की जाती वो लोग हड़ताल पर ही रहेंगे। मारपीट की घटना सी सी टी वी कैमरे में कैद हो गई। दरअसल पंद्रह जनवरी को शाम साढ़े चार बजे चिकित्सालय के इमरजेंसी में संतोष त्रिपाठी, जिनकी उम्र लगभग साठ साल थी, निवासी नया गांव मुबारकपुर को लेकर उनके परिजन शौशैया संयुक्त चिकित्सालय के इमरजेंसी में लाए थे, जहां पर परिजनों ने डॉक्टर्स को जो बातें बताई, चिकित्सक डॉक्टर विनोद शाहनी और सहयोगी स्टाफ के द्वारा मरीज का तुरंत उपचार शुरू किया गया। ऑक्सीजन लगाया गया तो कुछ राहत हुई, उसे मेडिकल कॉलेज में उपचार की सलाह दी गई, लेकिन मरीज के परिजन उग्र होकर यहीं पर इलाज कराने की बात करते रहे। आरोपी की कुछ देर में मरीज को सांस लेने में तकलीफ हो जाने की वजह से मरीज को ऑक्सीजन और भाप लगा दी गई, जिससे कुछ राहत मिली, लेकिन अचानक कार्डियक अरेस्ट हार्ट अटैक हो गया, जिससे वहां पर मौजूदा चिकित्सकों ने तमाम प्रयास किए, लेकिन उन्हें बचाया नहीं जा सका। सहारनपुर में बदमाशों के द्वारा एक कारोबारी के घर पर लूटपाट की बड़ी वारदात को अंजाम देकर हथियारों के बल पर बीस लाख रुपए और जेवरात लूटकर फरार हो गए। सहारनपुर के कोतवाली मंडी क्षेत्र में पुराना कलसिया रोड पर बदमाशों ने लकड़ी कारोबारी फुरकान के घर में घुसकर लूटपाट की वारदात को अंजाम दिया। हथियारों के बल पर परिवार को बंधक बनाकर बदमाश बीस लाख के नकदी जेवरात लूटकर फरार हो गए। कारोबारियों के विरोध करने पर बदमाशों ने तमंचे की बट मारकर उन्हें घायल कर दिया। कोतवाली मंडी पुलिस ने मौका मुआयना किया। कारोबारी फुरकान ने बताया कि सुबह बदमाश उनके घर में घुसे, बदमाशों ने हथियार के बल पर लूटपाट की और परिवार के सदस्यों को बंधक बना लिया। फिलहाल इस पूरे मामले पर छानबीन की जा रही है।
यहाँ मेरे द्वारा यहाँ पे आया गया है, निरीक्षण किया गया है। आज सुबह आठ बजे के करीब सूचना मिलती है कि यहाँ पे जो आरा मशीन का काम करते हैं, फुरकान नाम के व्यक्ति हैं, उन्होंने बताया कि ये चार लोगों ने घटना को अंजाम दिया है, जिसमें जो उनके घर में रखा हुआ कुछ कैश, अब वो कितना कैश था उस, उसको भी हम देख रहे हैं। उन्होंने बताया कुछ उन्होंने कैश पहले इकट्ठा किया था, कहीं से उन्होंने लोन भी करा रखा है अपने ही घर का, उस लोन का पैसा था, वो पैसा यहाँ से चला गया है। और अभी जो भी उनके द्वारा तहरीर दी जाएगी उस पर मुकदमा पंजीकृत करके आगे विधिक कार्रवाई की जाएगी।
सर क्या बताया जा रहा है, किसी की पहचान उन लोगों ने की है? क्योंकि चार पांच लोग वो बता रहे हैं कि बदमाश के घर में घुसे थे और गन पॉइंट पर लेकर उन्हें।
जी नहीं, अभी तक अभी तक पहचान किसी की नहीं हुई है। आ, बाकी सभी आसपास के लोगों से जो उनके साथ काम करते थे उनसे भी पूछताछ की जाएगी और जो भी तथ्य प्रकाश में आएंगे उनके अनुसार इसमें आगे विधिक कार्रवाई की जाएगी।
कानपुर के अरमापुर थाना क्षेत्र में पिता की डांट से परेशान होकर छात्र ने घर में सुसाइड नोट लिखकर लापता हो गया। वहीं परिवार में जानकारी होने के बाद परिजनों ने कानपुर के अरमापुर थाना की पुलिस से खोजबीन की अपील की। वहीं कानपुर ए सी पी आकाश पटेल ने बताया कि अरमापुर निवासी नीतीश का बेटा नितिन कुमार ऑनलाइन पैसा ट्रांसफर करने से साथी ठगी का शिकार हो गया, जिसको लेकर पिता नीतीश कुमार ने बेटे को डांटा और उससे डांट खाकर सुसाइड नोट लिख दिया, जिसमें लापता नितिन ने लिखा कि पिताजी मुझे माफ कर दीजिए, मैं अरमापुर नदी में कूद कर जान देने जा रहा हूँ। लेटर माता पिता की तकिए के नीचे रखकर चला गया। परिजन लेटर पढ़ने पड़ते ही इसकी शिकायत पुलिस में दर्ज कराई है। फिलहाल पुलिस खोजबीन में जुटी हुई है, लेकिन अब तक उसका सुराग नहीं लग पाया है।
थाना अरमापुर में एक बच्चे के द्वारा घर छोड़कर चले जाने का प्रकरण संज्ञान में आया है। इस बच्चे की उम्र तकरीबन सोलह सत्रह साल के आसपास है। जाने के पहले ये एक नोट भी छोड़ करके गया है, जिसमें इसने लिखा है कि पापा मुझसे गलती हो गई है और पिताजी की डांट के डर से ये घर छोड़कर जा रहा है। साथ ही इस नोट में ये भी लिखा हुआ है कि ये नहर में कूद करके सुसाइड कर लेगा।
राम जन्मभूमि आंदोलन के महानायक प्रवीण तोगड़िया ने कार्यकर्ताओं में जोश भरा। प्रवीण तोगड़िया के मंच पर चढ़ते कार्यकर्ताओं ने जय श्री राम के नारे लगाए। अयोध्या में बन रहे श्री राम मंदिर सभी हिंदुओं के लिए आनंद का विषय है। कारसेवकों के लिए धन्यवाद यात्रा प्रवीण निकाल रहे हैं। कारसेवकों को चौबीस जनवरी को रामलला दर्शन का न्योता मिला है। मैं सभी दलों को कहूंगा कि राम सबके हैं, प्रवीण तोगड़िया ये कहते हुए नजर आए। राम की सेवा करेंगे तहसीलदार सरकारी सर्विस से स्वेच्छा सेवानिवृत्त। महाराजगंज के निचलौला तहसील में तैनात न्यायिक तहसीलदार राम अनुज अयोध्या के रहने वाले हैं। राम की सेवा के लिए सरकारी नौकरी छोड़ हमेशा के लिए अयोध्या में राम की सेवा करने के लिए पहुंचेंगे। आज निचलौल तहसील सभागार में विदाई समारोह का आयोजन किया गया, जिसमें तहसीलदार रामानुज अपनी पत्नी और बड़े रामदयाल के साथ शिरकत कर विदाई समारोह में उप जिलाधिकारी सत्यप्रकाश मिश्रा ने तहसीलदार रामानुज को रामचित्र मानस भेंट किया और वहीं तहसील सभागार में मौजूदा अधिवक्ताओं ने फूल माला पहनाकर शुभकामनाओं के साथ उन्हें विदा किया। तहसीलदार रामानुज त्रिपाठी ने कहा कि मौजूदा दौर में जहां भाइयों के बीच में कई तरह के तनाव और दूरियां रहती हैं, इस दौर में मेरे बड़े भाई ने अपने छोटे भाई को इस तरह से रखा जिस तरह से राम के आदर्शों पर चलने का शिक्षा और प्रेरणा दी। आज मैं तहसीलदार के पद से स्वेच्छा सेवानिवृत्त होकर श्री राम की सेवा के लिए हमेशा के लिए सरकारी नौकरी को त्याग के अपने ईष्ट देव भगवान श्री राम के चरणों में जा रहा हूँ। पाँच सौ साल के बाद रामलला का मंदिर बनकर तैयार हो रहा है। बाईस जनवरी को पी एम मोदी की मौजूदगी में प्राण प्रतिष्ठा की जाएगी। इसके बाद आम लोगों के लिए मंदिर खोल दिया जाएगा। मंदिर में सेवा के दृष्टिगत कई लोग अपनी अपनी योग्यता के अनुसार भाव दिखा रहे हैं। इसी के क्रम में महाराजगंज जिले के निचलौल तहसील में न्यायिक तहसीलदार के पद पर तैनात अयोध्या के रहने वाले रामानुज त्रिपाठी ने रामकाज के लिए स्वेच्छा सेवानिवृत्त ली है। कासगंज में पुलिस ने छात्र की हत्या का खुलासा कर दिया। छात्र का दोस्त ही उसका हत्यारा निकला। पुलिस ने हत्या के वांछित बाल आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। कब्जे से मृतक छात्र का आधार कार्ड बरामद किया। बीती गुरुवार की देर रात निर्माणाधीन एक मकान में छात्र का शव मिला। छात्र हिमांशु ने अपने दोस्त की बहन को किसी लड़के से बात करते देख लिया था। इसी बात को मोहल्ले के बच्चों को बता रहा था। इसी से नाराज होकर दोस्त ने छात्र की हत्या कर दी। कासगंज सदर कोतवाली क्षेत्र के नदरई रेलवे अंडरपास के पास से पुलिस ने बाल अपराधी को गिरफ्तार किया है।
भारत नेपाल की अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर सुरक्षा में चूक न हो जाए, इसके लिए पूरी तरह से अलर्टनेस है। बाईस जनवरी को अयोध्या राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा, छब्बीस जनवरी को गणतंत्र दिवस के मद्देनजर सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लेने के लिए गोरखपुर डी आई जी आनंद कुलकर्णी सीमा पर पहुंचे, जहां उन्होंने सुरक्षा व्यवस्था, सी सी टी वी कैमरे, ड्रोन कैमरे से संबंधित स्थिति का जायजा लिया। साथ ही सुरक्षा एजेंसी को होटल, सराय और अन्य सार्वजनिक स्थलों पर जांच अभियान तेज करने के निर्देश दिए। अयोध्या में प्रभु श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा को लेकर भारत नेपाल सीमा को पूरी तरह से अलर्ट पर रखा गया है। नेपाल से भारत आने वाले लोगों पर कड़ी नजर रखी जा रही है। प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम और गणतंत्र दिवस कार्यक्रम में कोई भी विधि विघ्न ना हो, इसके लिए सुरक्षा एजेंसियां पूरी तरह से सतर्क हैं। चप्पे चप्पे पर नजर रखी जा रही है। पेट्रोलिंग भी लगातार की जा रही है। सुहेलदेव समाज पार्टी के अध्यक्ष ओपी राजभर का विवादित बयान सामने आया। दारू मुर्गा पैसे पर वोट ले लेते हैं नेता, जनता को अभी तक कुछ नहीं दिया। नेता ने जनता को गुमराह करके रखा है। हम यू पी बिहार में जनता को जागरूक करने निकले हैं। लोग सपा राज को गुंडा राज की संज्ञा देते हैं। दिल्ली पंजाब की तरह सबके घरेलू बिजली का बिल माफ होना चाहिए। गुजरात बिहार की तरह पूरे देश में शराबबंदी क्यों नहीं? और इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ।
जहां मिलती।